आज शहीदी दिवस पूरा देश मना रहा है। आज ही के दिन शहीद आज़म भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव तीनों को फांसी पे चढ़ा दिया गया। इतनी कम उम्र में भगत सिंह ने परम कुर्बानी दी, सुप्रीम सैक्रिफाइस। तब से वो इस देश के हर युवा के दिल की धड़कन बने हुए हैं। इस देश के युवाओं ने उनसे बहुत प्रेरणा ली, पिछले सौ साल से प्रेरणा लेते आ रहे हैं। लेकिन जिन सपनों के लिए भगत सिंह ने इतनी बड़ी कुर्बानी दी थी, दुख होता है कि आज भी सत्तर पचहत्तर साल हो गए आज़ादी के बाद, लेकिन वो सपने पूरे नहीं हुए। किसी भी सरकार ने आम आदमी के लिए काम करने की कोशिश नहीं की, केवल गंदी राजनीति हुई है अभी तक, चाहे वो किसी भी पार्टी की सरकारें रही हों। लेकिन मुझे खुशी है कि आज़ादी के सत्तर साल बाद एक ऐसी सरकार आई, aam adami party की सरकार आई, जिसने आम आदमी के लिए ईमानदारी से काम करना चालू किया, जिसने लूटपाट की, भ्रष्टाचार की गंदी ओछी राजनीति बंद करके ईमानदारी से लोगों के लिए शिक्षा, स्वास्थ्य, बिजली, पानी, सड़क, किसानी, मजदूरी, जो सपना था भगत सिंह का, सुखदेव का, राजगुरु का, उस सपने को पूरा करना चालू किया और उन्हीं के बताए हुए आदर्शों पे हम लोग चल रहे हैं। मुझे बेहद खुशी है कि Delhi सरकार ने और साथ साथ अब पंजाब सरकार ने भी ये निर्णय लिया है कि सभी दफ्तरों के अंदर मुख्यमंत्री की या किसी नेता की तस्वीर नहीं लगाई जाएगी, वहां पे केवल भगत सिंह और बाबा साहब अंबेडकर की तस्वीर लगाई जाएगी। अभी पंजाब सरकार, पंजाब में aam adami party की सरकार बनी है, भगत सिंह जी को श्रद्धांजलि देने के लिए वहां के मुख्यमंत्री ने और सरकार ने अपनी शपथ भगत सिंह के गांव खड़कड़ कला में जाके वहां पे शपथ ली। पूरे दुनिया ने देखा कि पंजाब के मुख्यमंत्री ने राजभवन की बजाय या राजधानी की बजाय भगत सिंह के गांव में जाके शपथ ली। मैं हमारे लीडर ऑफ अपोजिशन से बिल्कुल सहमत हूँ, हमें शहीदों को बांटना बिल्कुल नहीं है। आज जो भी ऐड आया उस ऐड में ये त्रुटि है, उस त्रुटि को मैं स्वीकार करता हूँ और मैं मानता हूँ कि अगली बार से त्रुटि नहीं दोहराई जाएगी। और जो निर्णय Delhi सरकार का है, मैं उसके ऊपर भी अपील करता हूं कि भारतीय जनता पार्टी भी अपने सभी दफ्तरों के अंदर बाबा साहब अंबेडकर और शहीद आजम भगत सिंह की तस्वीरें लगाए।